आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ पानी वाला मिर्चों का अचार। ना इसमें तेल पड़ेगा और ना ही इसमें ज़्यादा मसाले पड़ेंगे। बहुत ही हेल्दी लेकिन बेहद टेस्टी ये मिर्चों का अचार बनकर रेडी होगा, जिसे आप करीब छः महीनों के लिए स्टोर भी करके रख सकते हैं। रेसिपी बनाने के लिए मैंने 300 ग्राम मिर्चें ली हैं, ये मोटी वाली। मिर्चों को धोकर इसे ड्राई करके रख लेते हैं। अब एक पैन में हमें लेना है डेढ़ कप पानी। पानी को हाई फ्लेम पर गर्म करेंगे। जैसे ही इसमें उबाल आ जाए, इसमें डालेंगे एक चम्मच नमक। नमक पानी में घुल जाए, इसके बाद हम इसमें मिर्च डाल देते हैं। मिर्चों को डालने के बाद अलट पलट कर लेंगे इसे और दो मिनट के लिए हम इसे ढक कर पकाएंगे एकदम लो फ्लेम पर। ढक्कन हटाने के बाद फ्लेम को बंद कर देंगे। अब मिर्चों को हम पानी में से निकाल कर अलग रख देते हैं। मिर्च और पानी को ठंडा होने देंगे, तब तक एक मसाला बना लेते हैं। इसके लिए पैन में लेंगे एक बड़ा चम्मच सौंफ, एक चम्मच लेंगे मेथी के दाने। दोनों चीज़ों को मीडियम फ्लेम पर एक मिनट के लिए हम सेक लेंगे। सौंफ और मेथी को ठंडा करके ग्राइंडिंग जार में डाल लेते हैं। अब ये बारीक वाली सरसों के दाने मैंने लिए हुए हैं। इसमें हल्की सी खटास होती है और इसका फ्लेवर भी बहुत ही बढ़िया होता है। तो तीन बड़े चम्मच बारीक सरसों के दाने डालकर ढक्कन लगा देंगे और इसे एकदम बारीक सा पीस कर निकाल लेते हैं एक प्लेट में। इस मसाले में डालेंगे एक चम्मच काला नमक, आधा चम्मच डाल लेंगे हींग, आधा चम्मच नमक डाल लेते हैं। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। पानी वाली मिर्चों के लिए मसाला बनकर रेडी हो गया है। अब मिर्च की तरफ आते हैं। मिर्च ठंडी हो चुकी है। बीच से मिर्चों को इस तरह से काट लेंगे ताकि इसमें हम मसाला भर सकें। तो जो मसाला अब हमने बनाया हुआ है ये इसमें डाल लेंगे। सारी मिर्चों के अंदर मसाला भरकर रेडी रखते हैं। ये पानी जिसमें हमने मिर्चों को पकाया था, इसमें अब डालेंगे एक बड़े नींबू का रस। इसकी जगह पर आप चाहें तो वाइट विनेगर भी ऐड कर सकते हैं। अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। बचा हुआ जो मसाला है ये भी इसमें मिक्स कर लेते हैं। मसाला भरी हुई मिर्चों को अब एक ग्लास जार में डाल लेते हैं। सारी मिर्चों को डालने के बाद जो मसाले वाला पानी है ये इसमें डाल देंगे। पानी को डालकर इस पर ढक्कन लगा देंगे। एक घंटे के लिए ही बस हमें इसे धूप दिखानी है। एक घंटे बाद ये पानी वाला मिर्चों का अचार तैयार हो जाएगा खाने के लिए। बिना तेल और ज़्यादा मसालों के बहुत ही टेस्टी और हेल्दी मिर्चों का अचार बनकर रेडी हो गया है। आप इसे करीब छः महीनों के लिए फ्रिज में स्टोर भी करके खा सकते हैं।